नमस्कार दोस्तों, मैं Krishna Murti आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror YouTube channel में। बहुत से लोग पूछते हैं सर SWITCH करने के बाद जो है नया फोलियो या फिर मान लो जिस फंड में मैंने SWITCH किया हुआ है वो कितने दिनों मेरे पोर्टफोलियो में दिखेगा या मेरे म्यूचुअल फंड्स में दिखेगा, उसके बारे में बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे देखो मैंने SWITCH किया हुआ था और ये SWITCH डेट है आपका 28 सितंबर का है। Processing of switch in folio 28 सितंबर को मैंने SWITCH किया हुआ था और यहाँ पे जो है आज 1:33 AM almost 25 सितंबर है आज ये आपका प्रोसेसिंग हुआ है। तो शायद ये 26 सितंबर को मेरे पोर्टफोलियो में दिखे, म्यूचुअल फंड पोर्टफोलियो में, या 27 को दिखे। तो पैनिक नहीं होना है, कम से कम मतलब मान के चलो कि आपको 3 to 4 working days लगेंगे आपको प्रोसेस कंप्लीट होने में, अगर बीच में हॉलीडे नहीं है तो। अगर बीच में हॉलीडे है तो वो टाइम जो है आपका बढ़ भी सकता है। तो यहाँ पे मैं कैलेंडर ओपन कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देखो मैंने फ्राइडे को जो है प्रोसेस किया था, ऑलमोस्ट फ्राइडे को प्रोसेस किया था मैंने किस टाइम पे, यहाँ पे देखो मैंने फ्राइडे को 28 सितंबर को प्रोसेस किया हुआ था 1:03 PM को, मतलब 3 PM से पहले किया हुआ था। और यहाँ पे जो है उसके बाद दिखा दूं मैं आपको यहाँ पे कैलेंडर, यहाँ पे देख लो आपका हॉलीडे था फ्राइडे 20 को किया हुआ 3 PM से पहले, सैटरडे हॉलीडे है, संडे आपका हॉलीडे है, और यहाँ पे आपका मंडे T+1 working day और ट्यूसडे T+2 working days और आज 25 है T+3 working days आज जो है प्रोसेस हो गया है। तो शायद आपको आज दिख जाए मेरे म्यूचुअल फंड पोर्टफोलियो में, वो दिखाने वाला हूँ, या फिर आपको 26 को दिखे। तो आप जो है T+3 working day, मतलब जिस दिन हॉलीडे है, मतलब दिवाली, मुहर्रम, जो भी छुट्टी है उसका काउंट मत करना। आपको जो है ट्रेडिंग प्लस 1, जिस दिन स्टॉक मार्केट ओपन होता है उसको बोलते हैं ट्रेडिंग डे। तो trading plus 1 day, trading plus 2 day, trading plus 3 day को मेरा मैसेज आ गया कि आपका जो है प्रोसेस हो चुका है और ये आपका ट्रेडिंग प्लस 4 डे में जो है आपको दिखना स्टार्ट हो जाएगा। तो T+4 working days का वेट कर लेना आप। यहाँ पे देखो जो लॉन्ग टर्म मेरा जो है मैंने SWITCH किया हुआ था, यहाँ पे स्विचिंग आपको दिख रहा होगा, मैं बता रहा हूँ SWITCH कैसे करते हैं। तो यहाँ पे देखो जो भी SWITCH है आपको वो हो चुका है। Based on your request we process the switch out from Parag Parikh Flexi Cap Fund Direct Plan to Parag Parikh Dynamic Asset Allocation Fund Direct Plan. ध्यान रखना अगर आपका रेगुलर प्लान है तो रेगुलर से डायरेक्ट प्लान में आपको करने के लिए जो है रेगुलर पूरा सेल होगा और डायरेक्ट प्लान का जो है अलग फोलियो क्रिएट होगा अगर आपका उसमें ARN number, UIN number add है तो। ARN number का मतलब होता है एमफी रजिस्ट्रेशन नंबर। यहाँ पे चीज़ें ध्यान रख लेना, आपको ARN number direct वाले में, आपका रेगुलर वाले में जो है ARN number देना पड़ता है, AMFI ARN number, AMFI registration number और EUIN number, employee unique identification number, ये आपको देना पड़ेगा। ये आपका कौन है, ये आपका म्यूचुअल फंड एडवाइजर का होगा या फिर जो आपको एडवाइस कर रहे हैं म्यूचुअल फंड एडवाइजर। जरूरी नहीं कि आपका जो है जो आपका पर्सन हो वो आपसे बात ही करे। जैसे मान लो HDFC securities हो गया, वो भी आपको ARN दे सकता है क्योंकि उसका प्लेटफॉर्म यूज़ कर रहे हो, उसका आप रिसर्च यूज़ कर रहे हो, तो वो कमीशन लेगा आपसे। डायरेक्ट का मतलब होता है कि आपको नॉलेज है, आपको क्या करना है नहीं करना, तो आप प्लान खरीदते हो, उसको बोलते हैं डायरेक्ट। सिंपल है, इसके बारे में बताया हुआ है मैंने। तो यहाँ पे SWITCH ऑलमोस्ट हो गया है, T+4 working days तक का वेट कर लेना, आपको चीज़ें दिखने लगेगी पोर्टफोलियो में। यहाँ पे देखो मैं PPFAS जो है ओपन कर रहा हूँ। ये देखो मैं पराग पारिख बता रहा हूँ, लेकिन सब म्यूचुअल फंड्स में ऑलमोस्ट सेम होते हैं, प्लेटफॉर्म अलग होगा, जो भी चीज़ें होंगी। तो मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ। आप जो है पिन से या फिंगरप्रिंट से लॉगिन कर लेना। यहाँ पे देखो मैंने फ्लेक्सी कैप फंड से जो है मैंने यहाँ पे जो है ऑलमोस्ट SWITCH किया हुआ था। यहाँ पे आर्बिट्राज फंड में नहीं दिख रहा, इसमें SWITCH नहीं किया था, टैक्स फंड में SWITCH नहीं किया था। यहाँ पे देखो मैंने SWITCH किया हुआ था आपका Parag Parikh dynamic asset allocation fund में, यहाँ पे आपका जो है दिख नहीं रहा है जो भी SWITCH हुआ है। तो आप वेट कर लेना, ऐसा नहीं कोई जल्दी नहीं कि मैसेज आया तो आपको दिखना स्टार्ट हो जाएगा। T+1 working day का वेट कर लेना, आपको जो दिखना स्टार्ट हो जाएगा। सिंपल। तो यहाँ पे ये चीज़ें जो है आप कर सकते हो। अब SWITCH कैसे करना है, मैं ट्रांजैक्ट पे आना हूँ, कहीं भी जाना, किसी म्यूचुअल फंड प्लेटफॉर्म पे ट्रांजैक्ट का ऑप्शन होगा, उस पर क्लिक करना। ये आपके फंड्स के नेम है। नीचे आ जाओ, चीज़ें पहले मैं समझा दूँ होता क्या है। SIP का मतलब है पर मंथ आप जो है किसी म्यूचुअल फंड में जो है पर्टिकुलर अमाउंट डालते हो। जैसे मान लो 10,000 हो गया आपका, हो गया 2,000 हो गया आपका, 50,000 रुपीज़ हो गया। ये जो है पर मंथ जो है डालते हो किसी म्यूचुअल फंड में, या पर मंथ मान लो, पर क्वार्टर मान लो, कोई भी हो गया। इसके बाद आता है STP, systematic transfer plan. इसका मतलब क्या होता है कि मान लो आपके पास 50 लाख रुपए हैं, जैसे मान लो एक फंड में, या 10 लाख रुपए हैं एक फंड में, और आपको 10 लाख रुपए एक बार में दूसरे फंड में जो है नहीं करना है, ट्रांसफर नहीं करना है, तो आप क्या करते हो, 20,000 रुपए का आपने STP लगा दिया, 20,000 का STP लगा दिया। इसका मतलब क्या हो गया कि मान लो फंड 1 में आपका 20 लाख रुपीज़ है और आपको फंड 2 में इन्वेस्ट करना है और आपको एक बार में 20 लाख रुपीज़ जो है इन्वेस्ट नहीं करना है, तो आपने क्या किया, 20,000 रुपये का STP कर दिया। तो मतलब 20 लाख रुपीज़ से जो है ये आपको हर महीने जो है 20,000 रुपीज़ जो है पर मंथ जो है ये आपको इस फंड में इन्वेस्ट होगा। इसको बोलते हैं STP। SWITCH plan में जैसे मैंने किया था आपका कि मेरे पास Parag Parikh flexi cap fund में जो है Investment था, मान लो एक्स अमाउंट था, मैंने सीधा इसको जो है SWITCH कर दिया एक पर्टिकुलर अमाउंट को, किसमें, पराग पारिख क्या बोलते हैं डायनामिक एसेट एलोकेशन फंड में। सिंपल। जैसे मान लो यहाँ पे मेरे पास 10 लाख रुपए हैं और मुझे 10 लाख में मुझे लग रहा है कि नहीं मुझे 5 लाख रुपए इसमें डालने हैं, तो सीधा मैंने 5 लाख रुपए जो है SWITCH कर दिया। मतलब यहाँ पे अगली बार क्या होगा, यहाँ पे सिर्फ 5 लाख दिखेगा और 5 लाख जो है मेरे इस फंड में चले गए। ध्यान रखना, चाहे वो आप STP करो, चाहे आप SWP करो, कुछ भी करो, चाहे आप रेगुलर से क्या बोलते हैं डायरेक्ट प्लान में आओ, जब भी आप आओगे तो यहाँ पे आपका म्यूचुअल फंड यूनिट जो है वो आपका सेल होगा। सेल होगा मतलब इसमें क्या क्या चीज़ें लगने वाली है, पहला आपका एग्जिट लोड चार्ज, जो भी एग्जिट लोड चार्ज होगा, जैसे मान लो मैंने एक साल से पहले सेल किया पराग पारिख में तो 2% है, एक साल से 2 साल के बीच में जो है आपका 1% है, और 2 साल के ऊपर जो है आपका वो 0% है। किसी किसी फंड में क्या होता है म्यूचुअल फंड में, जैसे मान लो एक साल के आपको अंदर 1% रहेगा और उसके बाहर आपको जो है 0% रहेगा। लिक्विड फंड में क्या होता है उसमें 0% रहता है। तो एग्जिट लोड चार्ज आप देख लेना किस म्यूचुअल फंड का क्या है, वो जब भी आप SWITCH करते हो, STP करते हो, तो आपको एग्जिट लोड चार्ज वो लगेगा लगेगा। पहली बात पूरे क्या बोलते हैं वैल्यू पे लगेगा। इसके बाद जो है आपका यहाँ पे आपको SWP आप करते हो, STP करते हो, तो यहाँ पे मान लो एग्जांपल बोलता हूँ, मैंने 10 लाख इन्वेस्ट किया और 5 लाख का वैल्यू बन रहा है, तो मेरा Investment दिखा रहा है 15 लाख रुपए, और 15 लाख रुपए को मान लो मैं 15 के 15 लाख रुपए SWITCH करता हूँ, तो यहाँ पे जो 5 लाख का है वो प्रॉफिट बुक होगा, तो इस पर आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। ये चीज़ ध्यान रख लेना। लॉन्ग टर्म टैक्स है तो 1.25 लाख रुपीज़ पर पैन कार्ड जो है आपका फ्री है, उसके ऊपर आपको टैक्स देना पड़ेगा। अगर मान लो शॉर्ट टर्म है, लेस देन 1 ईयर है आपका, तो आपको 20% टैक्स देना पड़ेगा और यहाँ पे शायद आपका 12.5% टैक्स हो गया है, वो आपको जो है पे करना पड़ेगा। तो ये चीज़ ध्यान रख लेना, ये आपको पे करना ही करना है। SWITCH भी प्लान समझ गए। इसके बाद आता है SWP। SWP का मतलब क्या होता है, मेरे पास मान लो 1 करोड़ रुपए जो है मेरे म्यूचुअल फंड में जमा हो गए और मुझे जो है 1 करोड़ रुपए इन्वेस्ट मतलब क्या बोलते हैं निकालने नहीं डायरेक्टली बैंक अकाउंट में, मुझे क्या करना है 25,000 रुपये या 40,000 रुपये का मुझे महीने का खर्चा है, तो मैं क्या करूँगा 25,000 पर मंथ रुपये जो मंथ रुपीज जो है मैं किसी म्यूचुअल फंड से अपने बैंक अकाउंट में, SWP का मतलब होता है बैंक अकाउंट में, मैं बैंक अकाउंट में 25,000 रुपये जो है मैं निकालता रहूँगा, इसको बोलते हैं SWP। STP में mutual fund to mutual fund transfer होता है और सेम ये आपका ऐसा नहीं होगा पराग पारिख में है तो आप मोतीलाल में कर लोगे, नहीं, सेम पराग पारिख के फंड में ही करना है आपको। आउटसाइड म्यूचुअल फंड फिलहाल अभी रूल नहीं आया है। SWP हो गया और रिडेम्पशन का मतलब आपको फंड रिडीम करना है, बैंक अकाउंट में रिडीम करना है, तो वो आप कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे आपको जो है क्या बताने वाला हूँ, SWITCH बताने वाला हूँ। तो सब सिंपल SWITCH के ऑप्शन पे क्लिक करो। देखो जैसे ही आप SWITCH के ऑप्शन पे क्लिक करोगे डायरेक्ट ही अंदर रेगुलर होगा तो रेगुलर कर लेना, जो भी आपका होगा प्लान। मैंने डायरेक्ट है तो डायरेक्ट रहने दिया मैंने। मैं यहाँ फंड चूज कर रहा हूँ, तो फंड जो भी होगा मेरा यहाँ पे देखो 3 फंड में इन्वेस्टेड है अमाउंट, तो मैं यहाँ पे जो है पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड में अमाउंट है, मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ। ध्यान रखना अगर आपका टैक्स सेवर फंड में SWITCH करोगे नहीं होगा, 3 साल का जहाँ पे लॉक इन है वहाँ से आपका नहीं होगा, 3 साल का लॉक इन खत्म हो जाएगा तो आप कर सकते हो। ध्यान रखना ये चीज़ आपको जो है, जो आपका एग्जिट लोड चार्ज है, जो लॉक इन है, वो रूल अप्लाई होगा आपका। ऐसा नहीं कि SWITCH कर रहे हो तो आपको टैक्स नहीं लगने वाला या फिर मान लो एग्जिट लोड चार्ज नहीं लगने वाला, लगेगा। SWITCH का मतलब होता है पहले रिडीम और दूसरा फंड बाई हुआ। रेगुलर टू डायरेक्ट में क्या होगा, पहले रिडीम फिर दूसरा फंड बाई होगा। तो जो प्रोसेस है आपका म्यूचुअल फंड का वही लगने वाला है। पराग पारिख चूज़ किया मैंने, चूज़ करने के बाद यहाँ पे मैं स्कीम चूज़ कर रहा हूँ, वही फ्लेक्सी कैप फंड आएगा, मैंने ये चूज़ कर लिया, ये हो गया। आपको यूनिट्स और वैल्यू यहाँ पे आपको जो दिख जाने वाले हैं क्या है आपका। यहाँ पे मैंने SWITCH किया हुआ था, अब मुझे SWITCH टू स्कीम करना है, किस स्कीम में डालना है मुझे पैसे को। अगर मान लो लग रहा है मार्केट आपको ऊपर है, आपको थोड़ा कंजर्वेटिव खेलना है, थोड़ा जो है कम रिस्क वाले म्यूचुअल फंड में करना है, तो आप SWITCH कर सकते हो। लग रहा है मार्केट जो है क्या बोलते हैं सस्ता है, आपको अपने सस्ते क्या बोलते हैं कंजर्वेटिव फंड से जहाँ पे रिस्क कम है उसको आपको हाई रिस्क में लेना है, तो आप SWITCH कर सकते हो। तो यहाँ पे जो है पराग पारिख से मैं स्कीम में आ रहा हूँ, जैसे स्कीम में क्लिक किया, जो भी स्कीम्स होंगे यहाँ पे आप देख सकते हो, जो भी जितने भी स्कीम्स हैं यहाँ पे आपको दिख जाएंगे। ध्यान रखना डायरेक्ट से रेगुलर नहीं हो पाएगा, आपको रेगुलर रेगुलर में करना है, डायरेक्ट डायरेक्ट में करना है, ये चीज़ ध्यान रख लेना आप, कोशिश करना कि वही हो, नहीं तो आपका फिर जो है नया फोलियो क्रिएट हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं आ रहा हूँ, पराग पारिख जो है नहीं है, इस कंजर्वेटिव फंड नहीं लेना, पराग पारिख जो है आर्बिट्राज फंड है, यहाँ पे है Parag Parikh dynamic asset allocation fund direct growth. यहाँ पे जो है रेगुलर में जाओगे तो यहाँ पे जो है आपका वो EOIN number मांगेगा। देखो यहाँ पे आपसे मांगेगा EOIN number, यहाँ मांगेगा आपसे ब्रोकर का जो है सब कोड, मतलब सिंपल जो ARN number मांगेगा वो आपको प्रोवाइड करेगा, और EOIN number मांगेगा, एम्प्लॉय यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है, ARN number पे लिखा होता है, तो वो आपको मांगेगा। तो ये नहीं करना मुझे, मैंने इसको चूज़ किया और यहाँ पे जो है मुझे करना है पराग, आप क्या बोलते हैं Dynamic asset allocation fund direct growth, यहाँ पे हाँ Parag Parikh dynamic asset allocation fund direct growth. जैसे ही मैंने यहाँ पे चूज किया है, पूछ रहा है फुल और पार्सल। अगर आपको मान लो पूरे पैसे ट्रांसफर करने हैं तो यहाँ पे आप जो है फुल पे क्लिक कर दो। इसके आप पूछेगा आपका यूनिट्स और अमाउंट, तो यहाँ पे जो है यूनिट्स कर देना। अमाउंट्स का मतलब ये नहीं कि आपका यही अमाउंट रहेगा जिस टाइम आप सेल करने जा रहे हो। एग्जाम्पल बोलता हूँ ये अमाउंट है आपका, लेकिन मान लो मैं तो रात में ऑर्डर प्लेस कर रहा हूँ, कल सुबह मान लो मार्केट गिर गया और इसका वैल्यू मान लो 8000 हो गया, 9000 रुपीज़ हो गया, तो 9000 रुपीज़ का एग्जिट होगा आपका। ये अमाउंट नहीं है, ऐसा नहीं कि आपका जो अमाउंट दिख रहा है आपका वैसी अमाउंट का एग्जिट होगा, वो ध्यान रखना। तो हमेशा जो है अगर आपको पूरे पैसे निकालने हैं तो यहाँ पे अमाउंट की जगह जो है यहाँ पे आपको जो है यूनिट्स कर दो, पूरे निकालने हैं तो। अगर आपको जैसे मान लो यहाँ पे अमाउंट से आपका पार्सल अमाउंट निकालना है तो आप अमाउंट्स कर सकते हो। फुल हो गया, ये चीज़ समझ गए। और यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन पे क्लिक करो आप और यहाँ पे जो है रिव्यू SWITCH रिक्वेस्ट पे क्लिक करो। अगर आपको पार्सल करना है कि नहीं मेरे पास 10 लाख रुपए हैं, 5 लाख ही करने हैं, तो यहाँ पार्सल और फुल का ऑप्शन है, तो यहाँ पे आप जो है पार्सल पे क्लिक करना। यहाँ पे पूछेगा यूनिट्स और अमाउंट, तो आप जो है यूनिट्स कर सकते हो, अमाउंट्स कर सकते हो। इसमें अमाउंट आपको फायदा करेगा। अमाउंट्स हो गया। यहाँ पे आपको देख लो जो भी आपको अमाउंट दिख जाएगा, यहाँ पे जो भी अमाउंट करना है आपको, जैसे मान लो यहाँ पे आपको SWITCH करना है, यहाँ पे मान लो 2000 रुपये का एग्जाम्पल बोल रहा हूँ, आप कुछ भी फंड डाल सकते हो, मैं समझाने के लिए आपको बता रहा हूँ। 2000 रुपये मैंने डाल दिया, टिक कर दिया, रिव्यू SWITCH रिक्वेस्ट पे मैंने क्लिक किया। देखो यहाँ पे आपको दिख रहा है Parag Parikh flexi cap fund direct plan to Parag Parikh dynamic asset allocation fund. ये जो आपका SWITCH है, मतलब इतना अमाउंट जो है आपका एक फंड से इस फंड से निकल के इस फंड में चला जाएगा। सिंपल और वन टाइम है, ये आपको हर महीने नहीं जाएगा। STP में जो है आपको अमाउंट डालना पड़ता है, डेट डालना पड़ता है, उसमें आपको हर महीने जाएगा। ये आपका वन टाइम है। जैसे लमसम करते हो ना mutual fund में, वैसे ही आपका जो है लमसम है। ये आपका लमसम विड्रॉल है एक mutual fund से दूसरे mutual fund में, उसी को बोलते हैं SWITCH. ये आपका हो गया पार्शियल ये हो गया। कंफर्म SWITCH रिक्वेस्ट है, इस पर आप क्लिक कर दो। तो यहाँ पे देख लो क्या बोल रहे हैं कि जो आपका रिक्वेस्टेड SWITCH अमाउंट है वो 20,000 से ऊपर होना चाहिए आपका, 20,000 से कम है तो नहीं हो पाएगा। तो आपको ऐसे ही प्रोसेस करना है, जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे OTP आएगा, OTP put कर देना और सबमिट कर देना, आपका SWITCH हो जाएगा। इतना सिंपल प्रोसेस है। और T+4 working days तक का वेट कर लेना, जो भी प्रोसेस है आपका हो जाएगा। तो सिंपल है, ये ऐसे आपको जो है प्रोसेस पूरा करना है। मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया सब कुछ, क्या क्या होता है, चीज़ें कैसे होती है। बाकी जैसे जैसे चीज़ें आएंगी वैसे वैसे जो है मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। आपको डिपेंड करता है कि कैसे जो है आपको जो है क्या करना है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। रिस्क एपेटाइट जो है आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो सिंपल है, ये प्रोसीजर है, आप इसको फॉलो करें, कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली। और वेट करें, बीच में हॉलीडे आ गया, दिवाली, मुहर्रम या कुछ भी त्यौहार आ गया तो आपको वो काउंट नहीं होगा, उसमें आपको एक्स्ट्रा डे जो है बढ़ेंगे, तो वो आपको वेट करना ही करना पड़ेगा। ये चीज़ ध्यान रख लेना। ऐसा नहीं कि आज सेल किया और कल से आप पूछ रहे हो सर संडे को नहीं आया, सैटरडे को नहीं आया, मंडे को नहीं आया, तो वो आपको T+4 working days. आप आज मार्केट ओपन हुआ है और 3 PM से पहले किया मैंने, 3 PM से बाद करता तो T+5 working days, ये ध्यान रखना। मतलब 4 से 5 वर्किंग डे आप वेट करो, चीज़ें जो है हो जाएंगी आपकी, कोई दिक्कत नहीं है। मैं आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा, वीडियो अच्छा लगा लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।